ये मॉड्यूल हमारे प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर के उन फीचर्स के बारे में है जो इसकी वजह से प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर की असल शक्ल हमारे सामने आती है। इसमें से बहुत सारी चीज़ें तो हम पहले डिस्कस भी कर चुके हैं, जिसमें हमारे पास मौजूद है कि इस मॉडल में टू गुड्स के ऊपर हम चलेंगे। मेन टोटल आउटपुट इकोनॉमी में बहुत सारे शक्ल में आ सकता है जो हंड्रेड्स ऑफ गुड्स की शक्ल में होगा और उसमें इंटरमीडिएट गुड्स भी होंगी, फाइनल गुड्स भी होंगी, लेकिन एक्सप्रेस करने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए हम सिर्फ टू गुड्स को लेके चलेंगे। लेकिन जो बेसिक फीचर है कि ये टू गुड्स कुछ भी हों, जिस तरह हमने एग्जांपल रोबोट और पिज़्ज़ा की ली, हम चाहें तो दो फसलों का जिक्र कर सकते हैं, हम चाहें तो बुक्स और फूड रख सकते हैं, लेकिन जितने भी रिसोर्सेज हैं, जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन हैं, वो स्विचिंग कर सकते हैं बिटवीन these two. वो फैक्टर्स अगर एक ही प्रोडक्शन में इस्तेमाल हो सकते हैं तो वो दूसरे की प्रोडक्शन के लिए भी इस्तेमाल होंगे और इन दोनों के दरमियान स्विचिंग पॉसिबल होगी। ये हमारे इसका एक मेन फीचर होगा। और जो रिसोर्सेज हैं वो equally efficient for the production of these two कई दफ़ा नहीं होते और हमें देखना होगा कि हैं अगर एक प्रोडक्शन जैसे रोबोट्स के लिए जो रिसोर्सेज अवेलेबल हैं या लेबर अवेलेबल है, तो हो सकता है शुरू में जितनी लेबर अवेलेबल है वो इसके लिए मौजूद हो, लेकिन जब उसमें से नेक्स्ट यूनिट पे जाते हुए हमने सेक्रीफाइस करते जाना है तो कौन सी लेबर शिफ्ट हो रही है, तो हमें उसमें पहले यही देखना है कि पहले वो लेबर जो ज़्यादा स्किल्ड नहीं है वो शिफ्ट होगी। और जब हम ओवर the time देखते हैं कि एट the end पे जो उसके पास जो मैक्सिमम एफिशिएंट है उसको वो रिटेन करेगा। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो एफिशिएंसी ऑफ प्रोडक्टिविटी जो है वो थोड़ा सा फ़र्क रख सकती है एक के लिए और दूसरे के लिए। Law of increasing opportunity cost को देखते हुए हमें लाजमी इसको देखना होगा, क्योंकि law of increasing opportunity cost ही इसकी कनकेव शेप का बायस है और उसको हमें लाजमी कंसिडर करना होगा। एक बहुत अहम नुक्ता जिसको हमें यहाँ पे लाजमी देखना है वो ये है जो हमारे वेलफेयर इकोनॉमिक्स के तहत आता है। अगर उसको हम सादा अल्फाज में कहें तो प्रोड्यूसर अगर अपने बहुत सारे रिसोर्सेज को ऑलरेडी मैक्सिमम यूटिलाइज करके पैदावार ले रहा है और अब उसकी विश है कि वो कुछ और पैदा करे, और उसी तरह से कंज्यूमर अगर अपनी तमाम आमदन को इस्तेमाल करते हुए इस्तेमाल करके अपनी अटेनमेंट के तमाम गुड्स को परचेज़ कर चुका है, तो अब और विश करता है कि मैं कुछ और लूँ, तो उसको पहले से मौजूद चीज़ें जो उसके पास हैं उनमें से किसी एक या दो को छोड़ना होगा। तो ये वेलफेयर का हमारे पास रूल है जिसको अगर हम देखें कि जब भी कोई चीज़ किसी एक को अगर किसी बेनिफिट की तरफ जाना है तो जब तक किसी दूसरे से हम ले नहीं लेंगे इकोनॉमी में बैलेंस नहीं होगा। लेकिन ये कंडीशन तब होगी जब हम एफिशिएंट लेवल को अटेन कर चुके हों।
अगर एफिशिएंट लेवल अभी तक अटेन नहीं हुआ और हम प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर के इन साइड पे हैं, जहाँ पे अब हम कहते हैं कि यस हम इनएफिशिएंट पॉइंट पे हैं, तो इनएफिशिएंट पॉइंट से एफिशिएंट पॉइंट तक आने के फासले में हमें इस चीज़ से मदद मिल सकती है कि हमें कोई चीज़ का लॉस ना करना पड़े। अब अगर हम देखें तो law of increasing opportunity cost, जिसने इसको इसकी कनकेव शक्ल जो दी, और अगर हम इसी को देखें तो इसका जो दूसरा नाम है, हम कहते हैं कि यहाँ पर मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन। अब मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन क्या चीज़ है, अगर हम उसको देखें तो हम ये कहेंगे कि जब हम ग्राफ को ड्रा करते हैं तो गुड एक्स और गुड वाई के जो कोई भी दो पॉइंट्स हैं, उन दोनों पॉइंट्स के सेक्रीफाइस को देखते हुए जो इन दो पॉइंट्स को अगर हम कहें कि ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, और यहाँ पे हम कहें कि ये वाई का वन और ये वाई का टू है, और इसी तरह ये एक्स का वन और ये एक्स का टू है, तो जो चेंज इन, अगर हमने अब यहाँ पे देखें लिखा है कि marginal rate of transformation that is equal to, तो change in the units of good X जो यहाँ पर मौजूद डिफरेंस को देखते हुए आएगी, और change in the units of good Y जो यहाँ पर आएगी, इन दोनों की रेशो को अगर हम करेंगे तो that will be called marginal rate of transformation. और ये मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन के बैक एंड पे अगर हम देखें तो ये रेशो होगी मार्जिनल हम अपॉर्चुनिटी कॉस्ट की। और इसके साथ साथ जो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर है उसको हम देखें तो ये डाउनवर्ड स्लोपिंग होगा। और एक इसमें एक अहम नुक्ता है कि that will be the productive efficiency के पॉइंट्स होंगे, that on production possibility frontier all the points that are being expressed they show the productive efficiency, but the allocative efficiency is something else, and that allocative efficiency has to be expressed with the certain budget lines. So on production possibility frontiers, if we say the points are efficient, these efficient points are only in the form of productive efficient.